जब सब के सामने दिख गए ये दस बॉलिवुद अभिनी त्रियों के कपड़े का अंदर का हिस्सा नमबर दस मोनी रॉय नागिन की किरदार से लोगों के दिलो पर राज करने वाली मोनी रॉय नो डाउट हुसन की मलिका है वो जो भी पहनती है वो सब ट्रेंट करता है अपने खुबसूरत ड्रेस को लेकर वो खुब वहावाही बटोरती है लेकिन कई बार अपनी सेक्सी ड्रेस के चलते ही वो उपस मोमेंट का शिकार भी हुई है ऐसा ही एक बार मीडिया अफिरेंस के दौरान हुआ था जब अपने सिजलिंग रेड गाउन में पोज करने के बाद वो उपस मोमेंट का शिकार हो गई खुबसूरत गाउन पहनते हुए वो ये भूल गई कि ये उनके लिए सरदर्द भी बन सकती है इसलिए वैनटी में उपर चड़ते उनके बाल साइड हो गए और कुछ ऐसा कैमरी में कैद हो गया जो नहीं होना चाहिए था मोनी रॉय को खुद भी एहसास नहीं हुआ कि वो इस ड्रेस के साथ एम्बारिस होने वाली है जानवी कपूर बॉलिवुड का नया चेहरा जरूर समझा जाता है लेकिन इस फिल्मी चकाचौंद की दुनिया से उनका नाता काफी पुराना है श्रीदीवी और बोनी कपूर की बेटी होने के नाते वो हमेशा से ही फिल्मी दुनिया से जुड़ी रही है और मीडिया अपिरेंस करती रही है बॉलिवुड में अपनी आक्टिंग के अलावा जानवी कपूर एक स्टार किड की रूप में भी जानी जाती है जिनहीं काफी ज्यादा मीडिया अटेंशन मिलता है लेकिन ये अटेंशन भी कभी-कभी सरदर्द बन जाता है ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि एक बार इनकी छोटी ड्रेस नहीं उन्हें कैमरी के सामने अनकमफ़टेबल कर दिया दरसल तेज हवा के चलते उनकी फ्रॉग बैक साइड से इतनी ऊपर उठ गई कि जान भी खुद शर्मिंदा हो गई अब इस उपस मोमिंट के बाद उन्होंने पोस्ट देने के बजाए वहां से खिसक लेना ही बहतर समझा बॉलेवुज में कॉंट्रिवर्सी क्वीन कंगना रनाथ कहां किसी से पीछे रही है कंगना रनाथ की बेबाक अंदास को तो हर कोई जानता है अपने विवादित बयान और नेपोचिसम को लेकर तो वो हमीशा ही सुर्खियों में रहती है लेकिन कई बार अपनी ड्रेस को लेकर भी वो काफी सुर्खिया बटूर चुकी है दरसल हमीशा कुछ करने की होड में कंगना कभी-कभी कुछ हैसा कर जाती है जिसे देख कर लोग भी हैरान हो जाते हैं ऐसा ही कुछ जजमेंटल है क्या मूवी के इवेंट पर इनके साथ हुआ जब उनकी अतरंगी ड्रेस का जलवा इन पर कुछ ज्यादा ही बारी पढ़ गया दरसल इवेंट पर कंगना ने ग्रीन डाउन पहना था जो साइड से कट होने के साथ थोड़ा सा ट्रांस्पेरिन भी था ऐसे में फोटो के लिए पोस्ट करते हुए वो इतना कुछ दिखा गई जिसके लिए उन्हें खुद ही इंबारस होना पड़ गया औरियंस भी जजमेंटल फिल्म के प्रमोशन पर फिल्म से ज्यादा कंगना को उनकी ड्रेस के लिए जज़ कर रहे थे अपने फैशन, स्टाइल और दिलनशी अदाव से साउथ इंडस्ट्री पर राज करने वाली रकुल प्रीत सिंग का कोई जवाब नहीं इनका बोल्ड अंदाज जितना पॉप्यूलर है उतनी ही पॉप्यूलर ये अपनी वाड्रोब माल फंक्शन को लेकर भी रही है रकुल प्रीत उन चंद आइक्ट्रिसेज में से एक हैं जो एक बार नहीं बलकि कई बार उप्स मोमिंट का शिकार हुई है कैश्वल आउट्फिट से लेकर अवाड फंक्शन तक कई बार वो अपने अनोखे फैशन सेंस को लेकर ट्रोल हो चुकी है एक बार महीश बाबू के साथ फिल्म प्रमोशन के दौरान वो शौट ड्रेस में नज़र आई और ड्रेस अज़र अज़र करते हुए वो कमफर्टेबल सिचुवेशन में नहीं थी कुछ ऐसा ही अईयारी फिल्म के प्रमोशन के दौरान कई लोगों के सामने हुआ जब सिधार्थ मलोत्रा ने उन्हीं लिफ्ट किया तो ओडियंस को वो नज़ारा देखने को मिल गया जिसे रकुल प्रीथ अंबारस हो गई और नीचे उतर कर वो अपनी ड्रेस को अज़स्ट करते हुए दिखाई दी लेकिन तब तक सब कुछ कैमरे में कैप्चर हो चुका था टॉलिवुड में काजल अगरवाल को किसी इंट्रोड़क्शन की जरूरत नहीं है अपनी आक्टिंग, टालेंट और खुबसूरती से हुसन की मलीका ने अच्छी खासी फैन फॉलाइंग बनाई है वैसे तो अपनी काम को लेकर ये हमीशा चर्चा में रहती है लेकिन इनके वाडरोब मालफंक्शन के भी कुछ वीडियोस सोशल मीडिया पर वाइरल हुए है दरसल ये महतरमा किसी इवेंट या अवाड फंक्शन पर इंबारिस नहीं हुई बलकि ये शर्मसार करने वाला मोमेंट उन्हें काफी हाइट पर महसूस करना पड़ा जी हाँ एक फिल्म की शूटिंग के दोरा जब इन्होंने शॉट फ्रॉक पहन कर पाड़ी के टॉप पर गई तो हवा के जोकी से उनकी ड्रेस उपर हो गई और इनका इनर वेर कैमरे के सामने रिवील हो गया ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वाइरल हुआ और फैन्स ने काजोल को उनकी इस बेवकूफी के लिए काफी ट्रोल किया बहतरीन इंडियन मॉडल और फैमिना मिस इंडिया की विनर रह चुकी अंकिता शौरी को लोग उनके क्रेज और शामधार ड्रेसिंग स्टाइल के लिए जरूर जानते हैं लेकिन कमाल की बात ये है कि मिस इंडिया भी अपनी कपड़ों की वजह से इंबारिस हो चुकी है एक स्टोर के फंक्शन में महतरमा ने कुछ ज्यादा ही सेक्सी गाउन पहन लिया था जिसमें वो काफी खुबसूरत लग गही थी लेकिन बोल ड्रेस साइड से इतनी रिवीलिंग थी कि ब्यूटी क्वीन को अनकमफरेबल कर गई अब ऐसे में मिस इंडिया को भी समझ नहीं आया कि अपनी ड्रेस को अज़स्ट करें या कैमरे को पोस दें अलिया भट बॉलिवुड का वो चमकता सितारा है जिसने अपनी शुरुवात तो स्टार किट की रूप में की लेकिन अपने टैलन से लोगों के दिलों में जगा भनाई अक्टिंग से लेकर सिंगिंग और क्यूट अंदाज के लिए वो जानी जाती है लेकिन ये मैडम कई बार वार्ड रोब माल फंक्शन के चलते भी सुर्खियों में आई है अवार्ड फंक्शन से लेकर फैशन शोज तक ये उपस मोमेंट का शिकार हो चुकी है 2017 में एक इवेंट में ये मनीश मलहुत्रा के डिजाइनर लहेंगे के साथ रैंप पर वॉक करती नज़र आई दरसल आलिया भट एक मिरर रैंप पर वॉक कर रही थी एसे में रेट कारपेट लुक के लिए लहेंगा अर्जुस्ट करते हुए मिरर रैंप को सब कुछ दिखा दिया जो नहीं दिखना चाहिए था कमाल है इतना बड़ा लहेंगा पहनने के बाद भी जब ऐसा हुआ तो आलिया की नज़रे शर्म से जुग गई नमबर तीन मलाइका रोडा उपस मॉमिंट का जिक्र हो तो मलाइका रोडा का नाम कैसे पीछे रह सकता है बॉलिवुड की ये हिरोईन 48 साल की उम्र में भी सेक्सी लुक देते नज़राती हैं इतनी सेक्सी के भई फैन्स इनके दिवाने हो जाते हैं जिन से लेकर इनके एपोट लुक तक काफी कुछ हेडलाइन्स में बनी रहता है ऐसे में जब ये ग्लामरस ड्रेसेज कैरी करती हैं तो पैपराजी के कैमरे भी मलाइका को ही ढूनते नजर आते हैं इसी का नतीजा है उनके उपस मोमेंट भी कैमरे की नजरों से बच नहीं पाते फिर चाहें वो अपने फ्रेंड्स के साथ चिल करने ही क्यों न निकली हो ऐसा ही कुछ सोशल मीडिया पर वाइरल हुआ जब वो अपनी दोस्त करीना कपूर और अमरिता अरोडा के साथ हैंगाउट करती हुई दिखाए दी इस दौरान उन्होंने बैकलेस टाइट टॉप पहना था मीडिया को पोस देनी के बाद गाड़ी में बैठते हुए गलती से मलाइका ने बहुत ज्यादा एक्सपोस कर दिया जिससे वो वीडियो इंटरनेट पर वाइरल हो गया मलाइका रोडा को इससे इंबारस्मेंट भी हुई प्रियंका चोपड़ा ग्लोबल डॉमिनेशन क्वीन प्रियंका चोपड़ा वो सितारा है जिन्हें बेबाग जीना पसंद है और अपनी स्टाइल के फैशन को फॉलो करना अच्छा लगता है अब इनके स्टाइल में केवल देशी अंदाज ही नजर नहीं आता बलकी विदेशी स्वाग भी नजर आता है तभी तो ड्रेस के खिसकने या उपस मॉमिन्ट का शिकार होने पर उन्हें इससे फर्क नहीं पड़ता ऐसा कई बार हुआ है कि प्रियंका चोपड़ा की अतरंगी फैशन ने उनका साथ नहीं दिया लेकिन फिर भी वो अपने बोल्ड अंदाज में इसे इंजॉय करते नजर आती है निक जोनस के साथ एक नाइट का मसा लेते हुए उनकी वन पीस ड्रेस इतनी खिसक गई कि कैमरे में कुछ नहीं बलकी बहुत कुछ कैद हो गया लेकिन अपनी ही दुन में इंजॉय करती प्रियंका को पता नहीं चला और उन्हें को एक खास फर्क भी नहीं पड़ा कभीर सेंग, गुड निउज और शेर शाज ऐसी फिल्मों में अपनी आक्टिंग का लोहा मनवा चुकी है कियारा आडवानी हाला कि टॉलिवुड में ये कई फिल्मों में अपना जलवा बिखेड चुकी है लेकिन बॉलिवुड में आने के बाद इनकी लोग फ्रियादा दुगनी हो गई है ओडियन्स इनके मासूम और खुबसूरत चहरे की कायल है इंडियन एथनिक हो या फिर वेस्टन आउटफिट इनके लुक्स की तारीर सभी करते हैं लेकिन इनकी ड्रेस डिसास्टर कब बन जाती है और लोग इने ट्रोल करने लगते हैं ये भी सच्चाई है इसी का नतीज़ा है कि फिल्म की सकसेस पाटी के लिए चूज की गई इनकी ड्रेस को काफी ज्यादा क्रिटिसाइज किया गया दरसल एक नॉर्मल पाटी के लिए कियारा ने कैजूल शौट ड्रेस पहना था जो पैपराजी के सामने हवा में उड़ गया और कियारा को इंबारेसिंग फील हुआ अब ऐसे में ये वीडियो वाइरल हो गई और ड्रेस डिसास्टर के लिए इन्हें काफी शर्मिंदगी जेलनी पड़ी आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें अपने लाइक और कॉमेंस के जरीए जरूर बताए ऐसी और भी इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए देखते रहे हर उस चीज के लिए जो आप जानना चाहते हैं